नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Cm Hemant की घोषणा, केवल झारखंडियों को मिलेगा रोजगार। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने शुक्रवार को विधानसभा के मानसून सत्र के समापन अभिभाषण में कहा है कि राज्य में 40 से पचास हजार पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया बढ़ चुकी है। वह इस बात की गारंटी देते हैं कि सिर्फ और सिर्फ झारखंडियों को ही रोजगार एवं स्वरोजगार देंगे। नियुक्ति में जो बाहरी आ रहे हैं उन्हें रोका जाएगा। सीएम ने कहा है कि वन संरक्षण नियमावली में पिछले वर्ष ग्राम सभा के अधिकार को छीन लिया गया और फिर लोकसभा में वन संरक्षण कानून में केंद्र ने ऐसे संशोधन किए कि भविष्य में आदिवासियों से उनका जंगल ही छीना जाएगा। उन्होंने न तो पिछले साल की नियमावली लागू होने दी और न ही अभी हुए बदलाव को लागू करेंगे। सीएम ने कहा है कि मणिपुर में हजारों घर जला दिए गए, सैकड़ों की हत्या कर दी गई, पर सरकार ने नाम मात्र के लिए केस किया है, वह भी सुप्रीम कोर्ट की फटकार के बाद। उन्होंने कहा है कि मणिपुर में आदिवासियों का उत्पीड़न हो रहा है और वहां की सरकार मूक दर्शक बनी हुई है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य सरकार विस्थापन आयोग, एससी एवं एसटी आयोग का जल्द गठन करने जा रही है। Jharkhand आदिवासी महोत्सव स्थल का उपायुक्त और एसएसपी ने लिया जायजा। 9 अगस्त को आयोजित होने वाले Jharkhand आदिवासी महोत्सव की तैयारियों का शनिवार को Ranchi के उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा और एसएसपी किशोर कौशल ने जायजा लिया। उन्होंने जेल चौक स्थित भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान संग्रहालय में चल रही तैयारियों का निरीक्षण किया। उन्होंने मुख्य कार्यक्रम स्थल पर seminar, painting, exhibition, laser show की चल रही तैयारियों का बारीकी से देखा और पदाधिकारियों को कई आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। कार्यक्रम के दौरान वीवीआईपी और आम लोगों को किस तरह की परेशानी न हो, इसे लेकर उपायुक्त ने इवेंट मैनेजमेंट टीम और संबंधित अधिकारियों को समय पर पूरी तैयारी सुनिश्चित करने को कहा। कार्यक्रम स्थल में वीवीआईपी पार्किंग और आसपास ट्रैफिक व्यवस्था दुरुस्त रहे, इसे लेकर उपायुक्त और वरीय पुलिस अधीक्षक ने जिला परिवहन पदाधिकारी और यातायात पुलिस अधीक्षक को भी आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। Jharkhand पुलिस के जूनियर अफसरों और कर्मियों का बढ़ेगा भत्ता। राज्य में इंस्पेक्टर से लेकर चतुर्थ वर्गीय पुलिसकर्मियों और चालक पुलिसकर्मियों तक के स्वीकृत नवासी हज़ार छः सौ अस्सी पदों पर कार्यरत लोगों के विभिन्न भत्तों में बढ़ोतरी की जा सकती है। पुलिस मुख्यालय डीआईजी डॉक्टर शम्स तबरेज ने इसका प्रस्ताव तैयार कर गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के उप सचिव को भेजा है। अगर इस प्रस्ताव के अनुसार Jharkhand के पुलिस पदाधिकारियों और कर्मियों को विभिन्न प्रकार के भत्ता में बढ़ोतरी की जाती है तो राज्य सरकार को अतिरिक्त खर्च करने होंगे। गृह विभाग ने पुलिस मुख्यालय से पूछा था कि Jharkhand पुलिस के कनीय पदाधिकारी एवं कर्मियों को मिलने वाले विभिन्न भत्तों को पुनरीक्षित करने का क्या आधार है, साथ ही पड़ोसी राज्यों में पुलिसकर्मियों के भत्ता पुनरीक्षण की क्या स्थिति है।
एटीएस ने आठ दिनों में 121 अभियान और 50 संदिग्धों से की पूछताछ। Jharkhand एटीएस ने एक सप्ताह में राज्य भर में सक्रिय संगठित आपराधिक गिरोहों पर नकेल कसने की दिशा में बड़ी कार्रवाई की है। इस दौरान Jharkhand एटीएस ने संगठित आपराधिक गिरोह के छह सदस्यों को सलाखों के पीछे पहुंचाया है। वहीं छियालीस को बाउंड डाउन किए हैं। Jharkhand पुलिस मुख्यालय में इस संबंध में जानकारी देते हुए आईजी अभियान अमोल वी होमकर और एटीएस एसपी सुरेंद्र कुमार झा ने बताया है कि जेल में बंद अमन साव, अमन सिंह, अमन श्रीवास्तव, धनबाद से विदेश भागे प्रिंस खान, Ranchi के लवकुश शर्मा, कालू लामा, रामगढ़ जिले के पांडे गिरोह, जेल में बंद विकास तिवारी, जमशेदपुर के अखिलेश सिंह, पलामू के डब्लू सिंह गिरोह के सदस्य को चिन्हित कर कार्रवाई की जा रही है। पूर्व मंत्री सरजू राय के खिलाफ एफआईआर का आवेदन। राज्य के पूर्व मंत्री सह जमशेदपुर विधायक सरजू राय के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करने के लिए शुक्रवार को धुरवा थाना में आवेदन दिया गया। विनय कुमार सिंह ने प्राथमिकी दर्ज करने के लिए दिया गया आवेदन में कहा है कि मंत्री रहते सरजू राय ने अपनी विभागीय पत्रिका आहार के प्रकाशन में नियमों का पालन नहीं किया। आवेदक ने कहा है कि सरजू राय ने मनोनयन के आधार पर Jharkhand प्रिंट्स का चयन कराया। Jharkhand सरकार की वित्तीय और कार्यपालिका नियमावली के अनुसार 15 लाख से अधिक की राशि से होने वाले कार्य के लिए निविदा जरूरी है। इसके बावजूद सरजू राय ने मंत्री रहते मनोनयन पर Jharkhand प्रिंट्स को काम दिलाया। मनोनयन पर काम देने के लिए वित्तीय नियमावली 235 को शिथिल करने के लिए नियम 245 का सहारा लेना पड़ता है। साथ ही वित्त विभाग और कैबिनेट की सहमति जरूरी होती है, लेकिन सरजू राय वित्त और कैबिनेट किसी से सहमति नहीं ली। धनबाद के भौरा में ग्रामीणों का बवाल, पुलिस की मौजूदगी में बम विस्फोट। धनबाद जिले में बीसीसीएल पूर्वी झरिया क्षेत्र के भौरा फोर ए पैच आउटसोर्सिंग में निषेधाज्ञा के बाद भी झारखंडी भाषा संघर्ष समिति के बैनर तले धरना प्रदर्शन के दौरान शुक्रवार को भारी बवाल हुआ। इस दौरान बम विस्फोट से पूरा भौरा दहल उठा। बम विस्फोट पुलिस बल की मौजूदगी में किया गया। हालांकि घटनास्थल से 70 से 80 फीट की दूरी पर बम विस्फोट किए जाने से कोई घायल नहीं हुआ, लेकिन अफरा तफरी मच गई। लोग इधर उधर भागने लगे। आंदोलनकारियों ने कहा है कि दंडाधिकारी और पुलिस बल की मौजूदगी में बमबाजी करने वाले को पुलिस चिन्हित कर कार्रवाई करे। झारखंडी भाषा संघर्ष समिति के आह्वान पर रैयतों ने जमीन के बदले मुआवजा, रोजगार की मांग और प्रदूषण, हैवी ब्लास्टिंग पर रोक सहित कई मुद्दों को लेकर यहां धरना प्रदर्शन की घोषणा की थी। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ा रहे फर्जी टीचर। Jharkhand में फर्जी सर्टिफिकेट पर गिरिडीह में 225 पारा शिक्षक नौकरी कर रहे हैं। उनके प्रमाण पत्रों की जांच के बाद इसका खुलासा हुआ है। उन्हें सेवा से हटाने के लिए गिरिडीह जिला शिक्षा अधीक्षक विनय कुमार ने निर्देश दे दिया है। पूर्व में भी गिरिडीह के 60 शिक्षकों के सर्टिफिकेट फर्जी पाए गए थे, जिन्हें सेवा से हटाने का निर्देश स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग ने दिया था।
दरअसल गिरिडीह जिले के 225 पारा शिक्षकों को प्रमाण पत्र हिंदी साहित्य सम्मेलन इलाहाबाद, प्रयाग महिला विद्यापीठ इलाहाबाद, भारतीय शिक्षा परिषद लखनऊ, गुरुकुल विश्वविद्यालय वृंदावन, मथुरा से निर्गत है। खरकई डैम प्रोजेक्ट क्यों किया बंद, सरकार से सवाल। स्वर्ण रेखा बहुउद्देशीय परियोजना को बंद करने के खिलाफ दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए हाई कोर्ट ने राज्य सरकार से जवाब तलब किया है। चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र और जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने सरकार को यह बताने को कहा है कि छह हजार करोड़ से अधिक खर्च होने के बाद प्रोजेक्ट को क्यों बंद कर दिया गया। खरकई डैम का निर्माण करने वाली कंपनी को भी कोर्ट ने नोटिस जारी किया है और 11 अक्टूबर तक जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। बता दें, इस संबंध में संतोष कुमार सोनी ने हाई कोर्ट में जनहित याचिका दाखिल की है। प्रार्थी की ओर से वरीय अधिवक्ता अजीत कुमार व श्रेष्ठ गौतम ने अदालत को बताया है कि स्वर्ण रेखा बहुउद्देशीय परियोजना में अब तक छः पॉइंट पाँच हजार करोड़ रुपए खर्च भी हो चुके हैं। Jharkhand में एडीजी की मां से चेन स्नैचिंग। एडीजी नवीन सिंह की मां से चेन स्नैचिंग का मामला सामने आया है। वारदात शनिवार की सुबह आठ बजे की है। नवीन सिंह की मां सरायठेला थाने के अंतर्गत स्थित अपने आवास नीलांचल कॉलोनी से मोहल्ले के ही मंदिर में पूजा करने गई थी। पूजा कर जब वह लौट रही थी तो बाइक पर सवार दो अपराधियों ने उनके गले से चेन छीन ली। घटना के बाद मामले की सूचना पुलिस को दी गई। सरायठेला थाना प्रभारी विनय कुमार पुलिस बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे। जिस मंदिर से आईपीएस नवीन सिंह की मां पूजा कर लौट रही थी, वह मंदिर नीलांचल कॉलोनी के काफ़ी अंदर है। मोहल्ले में काफ़ी घर में सीसीटीवी लगे हुए हैं। पुलिस सीसीटीवी से अपराधियों की तलाश करने में लगी हुई है। Jharkhand सूखाग्रस्त घोषित हो विद्युत वरण महतो। सांसद विद्युत वरण महतो ने शुक्रवार को लोकसभा में Jharkhand राज्य में सुखाड़ का मामला उठाते हुए इसे सूखाग्रस्त क्षेत्र घोषित करने की मांग किया है। सदन में नियम 377 के अधीन मामले को उठाते हुए उन्होंने कहा है कि वे एक अति महत्वपूर्ण विषय की ओर आकर्षित कराना चाहते हैं। जमशेदपुर संसदीय क्षेत्र के अंतर्गत पूर्वी सिंहभूम जिला के साथ साथ Jharkhand राज्य के अन्य जिलों में भी बारिश नहीं होने के कारण सुखाड़ जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई है। इस वर्ष एक जून से जुलाई माह तक दो सौ अड़तीस पॉइंट आठ मिलीमीटर वर्षा ही अभी तक हुई है, जबकि इस समय तक 455 मिलीमीटर बारिश होनी चाहिए थी। दो दिनों तक पूरे Jharkhand में होगी बारिश। Jharkhand में बीते कुछ दिनों से लगातार बारिश हो रही है। पिछले 24 घंटे में राज्य के कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा हुई है। मौसम विभाग ने राज्य के कई जिलों में बारिश की संभावना जताई है। विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक रविवार से एक बार फिर मानसून के सक्रिय होने के संकेत हैं, जिसके बाद दो दिनों तक राज्य के कुछ जिलों में भारी बारिश होगी। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक राज्य के कई स्थानों पर गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा होगी। वहीं छह और सात अगस्त को राज्य के लगभग सभी स्थानों पर गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होगी।
Jharkhand की अंशिता अंतर्राष्ट्रीय साहित्य महोत्सव में ले रही हिस्सा। असुर समुदाय की अंशिता असुर भोपाल में तीन से छः अगस्त तक आयोजित अंतर्राष्ट्रीय साहित्य महोत्सव उन्मेष काव्य पाठ में हिस्सा ले रही है। वे किसी भी अंतर्राष्ट्रीय साहित्य महोत्सव में भाग लेने वाली पहली असुर महिला हैं। यह आयोजन साहित्य अकादमी नई दिल्ली, संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार और संस्कृति विभाग मध्य प्रदेश शासन द्वारा किया जा रहा है। यह जानकारी झारखंडी भाषा साहित्य संस्कृति अखाड़ा की महासचिव वंदना टेटे ने दी है। उन्होंने बताया है कि इस सबसे बड़े साहित्य उत्सव का उद्घाटन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किया है। धन्यवाद।